नमस्कार, खगोलिय दैबिय रहस यानि की सेलस्टियल डिवाइन मिस्ट्री चैनल में आपका स्वागत है मैं हूँ आपका होस्ट राजीव रंजिन आईए आज हम बात करते हैं एक चमतकारी पौधे का जिसका नाम आप सब लोगों ने सुना होगा जी हाँ आज हम बात करेंगे तुलसी का तुलसी जिसको की कृष्ण से जोड़ के देखा जाता है ऐसा ऐसी मानेता भी है कि साम के समय तुलसी नहीं तोड़ना चाहिए क्योंकि राधा और क्रिष्ण का वहां बास होता है अगर साम में कभी जरूरत पड़ भी जाए तुलसी तोड़ने के लिए तो पेड़ को थोड़ा सा हिलाना पड़ता है उस पौधे को उसके बाद तुलसी के पत्ते तोड़ने चाहिए तुलसी के कई गुन हैं आज कल जब कोरोना काल में तो जाद अतर लोग काड़ा बगएरा बना के पीते थे उसमें तुलसी के पत्ते का हमेशा इस्तेमाल होता है और तुलसी वास्तु के हिसाब से काफी ही एहम पौधा है एक क्योंकि आप हजारों वर्सों से तुलसी जो है अपने आंगन में लोग लगाया करते थे अब जब कि नुकलियस फैमिली हो गए परिवार छोटा हो गया आंगन नहीं बचा छोटे छोटे फ्लैट में लोग रहने लगे तो अब सबाल उठता है कि अब तुलसी आंगन नहीं है तो कहां लगाएं तो तुलसी लगाने की दो चीजे हमेशा याद रखें तुलसी कभी भी छट पे ना रखें इसे असुर माना जाता है अगर छट पे तुलसी का पवधा रखेंगे तो घर में कभी बरकत नहीं होगी पैसे की आमदनी का रुक जाएगी और जो है कि नुकसान होने लगेगा तो छट पे तुलसी रखने से बचें और एक चीज और ख्याल रखें कि अपने घर के दाहिनी और तुलसी कभी ना रखें दक्षिन दिशा की और आप उत्तर रख सकते हैं पूरब रख सकते हैं पस्चिम रख सकते हैं दक्षिन दिशा में तुलसी रखने से बचें उसका भी वास्तु दोस लगता है आप सगुन माना गया है तरक्की रुक जाती है घर में जो इनकम है वो कम हो जाता है तो तुलसी बहुत ही एहम चीज है पभित्र माना गया है और कब तुलसी के पत्य को तोड़ें तुलसी पत्ता तोड़ने से पहले आपको असनान कर लेना ज़्यादा जरूरी है बिना नहाए हुए तुलसी के पत्ते को ना तोड़े और सुरे गरहन, चंदर गरहन, एकादसी इन सब दिनों में तुलसी के पत्ते को ना तोड़े और क्योंकि यह अपसगुन माना जाता है और हो सके तो इतबार और मंगलवार इन दो दिनों में भी तुलसी के पत्ते को तोड़ने से बचे तो तुलसी जो की गुनों की खान है जो बहुत सारे इसे इंसेक्ट्स कीडे मकोडे होते हैं जो शरीर को तोचा को नुकसान पहुचा सकते हैं मनुस को तो अगर तुलसी घर में है तो उस तरह के कीड़े मकोड़े भी नहीं आते हैं घर में तो हमें उम्मीद है कि तुलसी से जुड़ी हुई काफी जानकारी आप लोगों को मिल गई होगी अगर आपको मेरा चैनल पसंद है खगोलिय देविय रहस तो जरूर इसे लाइक करें शेर करें और बेल आइकन को दबाएं और अपने दोस्तों को भी बताएं आज के लिए फिलहाल इतना ही नमस्कार और नमस्षिवाए